हाँ जी, तो आज जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके business को लेकर। जब आप अपने business को एक्सपेंशन की ओर ले जाना चाहेंगे ना, तो ध्यान रखिए एक ही जैसी इंडस्ट्री में एक बंदा तो business को बहुत बड़ा कर लेता है और एक business में पीछे रह जाता है। सेम business होने के बाद same product, same service, same quality, same price, market price, उसके बाद भी एक कामयाब हो जाता है, एक पीछे रह जाता है। उसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे कारण है उस business को चलाने वाले लीडर की पावर। और लीडर जैसा सोचेगा ना वैसा ही लीडर हासिल भी करेगा। कहते हैं ना कि शेर का लीडर जो होता है वो शेर होता है। तो हम बात करते हैं success secret of CEOs of billion dollar company. मतलब ऐसा उन्होंने क्या किया कि यार एक बिलियन डॉलर कंपनी खड़ी कर दी। और इस CEOs का मतलब ये मत सोचना कि आप ceo नहीं है, एक स्मॉल स्केल business ओनर भी अपने business का ceo है। अब डिफरेंस क्या है कि वो विजनरी पर्सन नहीं है। अब हमें करना क्या है, उनकी बातों को समझना है। कहते हैं एवरीथिंग is possible. एक बात मैं आप लोगों को बताता हूं, एक स्मॉल स्केल business ओनर पता है क्या सोचता है कि भाई जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वही अपने business में dealership, distributorship, C and F, super stockist या फ्रेंचाइजी करती है। प्रॉब्लम ये नहीं है और डेफिनेशन ये नहीं है। प्रॉब्लम क्या है कि स्मॉल स्केल business ओनर ऐसा सोचता है। डेफिनेशन क्या है, जो भी कंपनी अपने business को इन सभी मॉडल्स पर, फ्रेंचाइजी पर, डीलर पर, डिस्ट्रीब्यूटर पर, सी एंड एफ पर, सुपर स्टॉकिस्ट पर, इस business मॉडल पर रन करेगी, वही कंपनी बड़ी होगी। ध्यान से समझिए, छोटी कंपनी जब ये मेथड अपनाती है तो वो बड़ी हो जाती है। ऐसा नहीं है कि बड़ी कंपनी इस मेथड को अपनाती है, जो भी कंपनी इस मेथड को अपनाएगी वो बड़ी हो जाएगी। इसीलिए कहते हैं एवरीथिंग is possible, असंभव कुछ भी नहीं है, बशर्ते आप कांस्टेंट हो कि मुझे अपने business को एक्सपेंशन की ओर ले जाना है और business में फ्रेंचाइजी और डीलरशिप नेटवर्क बहुत बड़ा करना है। तो पॉसिबिलिटीज क्या है, जब आप एक स्टेप लेते हैं ना तो कई बार स्टेप में हम फेल हो जाते हैं और हम ये मान लेते हैं कि ये success का राइट फार्मूला नहीं है। लेकिन जो बड़ी कंपनी का ceo है, जो विजनरी पर्सन है, वो लंबे पाथ तक चीज़ों को सोचता है और उसको लगता है कि भाई ये चीज़ हासिल करने में मुझे समय लगेगा। लेकिन स्मॉल स्केल business ओनर जल्दी हार मान जाता है, जिसकी वजह से वो हर चीज़ को समझ नहीं पाता। तो कई बार क्या होता है, वो ऐसी डायरेक्शन में फेल हो जाता है जो आगे चलकर बहुत बड़ी हो सकती है, लेकिन वो उस पाथ पे जाता ही नहीं है। वो फोकस करता है अपने रिटेल पर या अपने होलसेल पर। तो हमें क्या करना है, इस बात को समझना है कि सब कुछ संभव है, बशर्ते अगर एक स्मॉल स्केल कंपनी बड़ी कंपनी बनी है तो आप भी आसानी से बड़ा business कर सकते हैं, बशर्ते आपको करने के लिए पूरा रास्ता पता हो, और वो रास्ता मैं आपको बताने के लिए तैयार हूँ। मेरे पिछले वीडियोस में आप जरूर देख लीजिएगा, जिसमें फ्रेंचाइजी, डीलरशिप के बहुत सारे वीडियोस आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएंगे, और पिछली लाइव क्लास में भी ये बातें मैंने आपको बताई थी। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है कि डोंट जस्ट मोटिवेटेड. एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है indian टेंडेंसी में, वो क्या है कि कोई भी बात सुनिए ना, मोटिवेशन आ जाता है। अब जो मोटिवेशन होता है वो हॉट एयर बलून की तरह होता है कि जब तक हवा गर्म है तब तक तो वो बलून ऊपर जाएगा, और जैसी हवा ठंडी होगी वापस नीचे आ जाएगा।
तो फ्रेंड्स, मोटिवेशन भी ऐसे ही काम करता है। मोटिवेशन से इंपॉर्टेंट क्या है? इंस्पिरेशन, लर्निंग, राइट knowledge. और knowledge कैसे मिलेगी? success business ओनर है उनसे मिलो, उनके काम करने के तरीके को समझो, उनके मेथड को समझो, उसको इंप्लीमेंट करो। business की success स्टोरीज को पढ़ो, business के सीक्रेट्स को पढ़ो, business में डीलरशिप कैसे बनता है, इस फार्मूले को सीखो। ये सब सुनने से नहीं आएगा, ये कोई मोटिवेशन का पार्ट नहीं है। आपको फ्रेंचाइजी मॉडल डेवलप करना है तो business का प्रपोजल कैसे डिजाइन करना है, फ्रेंचाइजी मॉडल करना है तो business के प्रपोजल को कैसे एडवर्टाइज करना है, फ्रेंचाइजी की मीटिंग कैसे करनी है, एग्रीमेंट कैसे करना है, टीम के साथ मिलकर उस फ्रेंचाइजी को सेटअप कैसे करना है और उसके बाद उसको चलाना कैसे है और उसके बाद नए फ्रेंचाइजी कैसे ढूंढने हैं, इस पर आपको फोकस करना होगा। इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि डोंट बी जस्ट मोटिवेटेड, क्योंकि मोटिवेशन एक बैलून के हॉट एयर की तरह है, जब वो ठंडी होगी तो वापस आ जाएगा। हाँ, लेकिन मोटिवेशन से क्या होता है कि भाई हमें एक बूस्ट मिलता है कि मुझे ये काम करना है, तो इसीलिए बूस्टेड रहें, लेकिन लर्निंग जरूर करें। उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है सभी स्पीकर जो इतने बढ़िया बढ़िया स्पीकर्स हैं, अलग अलग विषय की ट्रेनिंग देते हैं। ओपन सेमिनार्स में लोग इन्फॉर्मेशन देते हैं, लेकिन इंटरनल वर्कशॉप में आपको कोर ट्रेनिंग मिलती है, तो इंटरनल वर्कशॉप्स अटेंड करें, जैसे आज हम यहाँ पर वर्कशॉप कर रहे हैं। Next, that is build a powerful team. दोस्तों, अगर आप पावरफुल टीम बिल्ड करते हैं ना, तभी आप अपने लक्ष्यों को हासिल कर पाएंगे। पिछले भी एक सेशन में मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि दो राजा हुए, एक जरासंध जो मगध का राजा था, इसका बहुत बड़ा साम्राज्य था। जरासंध बहुत शक्तिशाली आदमी था, उसको अपनी ताकत पर पूरा विश्वास था और अपनी ताकत के चलते ही वो पूरा का पूरा कंट्रोल अपने हाथ में रखता था अपने साम्राज्य का। और आपको पता है कि जरासंध वो व्यक्ति था जिसको बीच में से अगर टांग फाड़ देते हैं तो वापस जुड़ जाता है, है ना। भगवान श्री कृष्ण ने जब भीम से उसको लड़वाया था तो बताया था ऐसे फाड़ने के बाद ऐसे फेंकना है। जरासंध ताकतवर था लेकिन उसका साम्राज्य फिर भी छोटा था। लेकिन धृतराष्ट्र जो था ना, वो नेत्रहीन था, अंधा था, लेकिन उसके बावजूद भी उसका साम्राज्य बहुत बड़ा था। क्यों? क्योंकि उसके साम्राज्य में, उसकी लीडरशिप में बहुत सारे लोग थे। दुर्योधन था, भीष्म पितामह थे, और द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, और ऐसे बहुत सारे बलशाली लोग, कर्ण जैसे लोग उसके साथ थे। इस वजह से वो पावरफुल था। तो आपको क्या करना है, एक पावरफुल टीम बिल्ड करनी है, क्योंकि पावरफुल टीम ही आपके business को एक्सपेंशन की ओर ले जाएगी। जैसे sales की टीम है, अगर एक business ओनर खुद ही sales कर रहा है, खुद ही marketing कर रहा है, खुद ही प्रमोशन कर रहा है, खुद ही प्रोडक्शन देख रहा है, तो डाइवर्सिफाइड हो जाएगा ना। तो उसको क्या करना है, अपनी टीम को बिल्ड करना है और टीम के एक्सपर्ट्स को हायर करके business को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना है। And the next, plan it well. Friends, किसी भी काम की success ना केवल तभी मिल सकती है जब उसकी प्लानिंग ठीक तरह से करें। आप, आपने वो सीरीज देखी है जिसमें मनी हाइस्ट, मनी हाइस्ट में उसको ये पता होता है कि भाई ये जो पूरी की पूरी सीरीज है ना, उसमें कहाँ कहाँ पर क्या लूप होल आने वाले हैं, कब उनका बंदा पकड़ा जाएगा, कब उनके ऊपर फायर होगा, कब उनके ऊपर गोलियां बरसा देंगे, कब उनकी टेलीफोन लाइन काट देंगे, बिजली काट देंगे, सब कुछ पता था, पूरी प्लानिंग की हुई थी। और जब वो सोना लेकर बाहर जाएंगे तो अगर अरेस्ट हो जाते तो क्या होगा, उन्होंने full flash full proof planning की हुई थी। और यही बात business पर लागू होती है।
महाभारत में अभिमन्यु ना चक्रव्यूह में घुसना जानता था। क्यों? क्योंकि उसने अपने माँ के पेट में सुन लिया था चक्रव्यूह में घुसने की पूरी स्टोरी, बाहर निकलना नहीं जानता था। इसका मतलब प्लानिंग फुल प्रूफ नहीं थी। अगर वो चक्रव्यूह से बाहर निकलना भी जानता तो कौरव कभी भी उसको हरा नहीं पाते। इसका मतलब आप जो भी काम करें ना उसकी प्लानिंग बहुत बेहतर करें। जितनी बेहतर प्लानिंग होगी उतना बेहतर रिजल्ट अचीव होगा। और प्लानिंग का तरीका क्या है? आप किसी भी चीज़ को, मान लो sales टीम के बारे में बात करें तो sales टीम का रिक्रूटमेंट, उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग, ट्रेनिंग के बाद में उनके ट्रेनिंग मैनुअल, ट्रेनिंग मैनुअल का उनका टेस्ट, उसके बाद उनका प्रोसेस, फिर उनका रिजल्ट, फिर टेस्टिंग और फिर उनके बाद फाइनलाइज करके वो ट्रेनिंग को कंप्लीट करने के बाद वो sales टीम मार्केट में परफॉर्म करेगी। हर एक में प्रोडक्शन में भी ये होता है। ऐसा नहीं कि कोई भी लेबर आई फैक्ट्री में लगा दी, उसने वो मटेरियल गलत काट दिया, या प्रोडक्शन में मशीन खराब कर दी, या मशीन ठीक तरह से चलाई लेकिन जो आउटपुट आया वो गलत आ गया। तो हमें क्या करना है कि अपने प्रोडक्शन से लेकर सेल से लेकर marketing से लेकर हर एक चीज़ की प्रॉपर प्लानिंग करनी है, क्योंकि प्लानिंग से ही आप ठीक तरीके से काम कर पाएंगे। दूसरा, ये स्पेशल बात आप business ओनर लोगों को बता रहा हूं मैं, business में ना कई बार आपकी टीम के लोग, आपके एम्प्लॉयज़ या sales के लोग या marketing के लोग सोचेंगे यार मैं ना कर लूँ ये business. जैसे मान लीजिए आपका एक एग्जाम्पल मैं आपको ले रहा हूँ, मान लो आपका एक छोटा सा छोले भटूरे का काउंटर है, एक शॉप है या रेस्टोरेंट है मान लीजिए, और एक शेफ है जो बहुत से छोले भटूरे बनाता है। बनाते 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 वो इतना कॉन्फिडेंट हो गया कि यार मैं छोले भटूरे मैं ही ना बना लूँगा अपने आप, मैं अपना ना खोल लूँ। तो फ्रेंड दो तरह की knowledge होती है, एक होती है डोमेन knowledge, मतलब उस काम को करने की knowledge, और दूसरी होती है फंक्शनल knowledge, मतलब उस business को चलाने की knowledge. बहुत सारे लोगों के पास डोमेन knowledge होती है, जैसे वो अच्छे छोले भटूरे तो बना सकता है पर अच्छा रेस्टोरेंट नहीं चला सकता। फाइनेंस मैनेजमेंट, एम्प्लॉय मैनेजमेंट और marketing, sales, प्रमोशन सब कुछ करना होगा ना। तो आपको डोमेन एक्सपर्ट नहीं बनना। आप समझ गए डोमेन और फंक्शनल knowledge का क्या डिफरेंस है। डोमेन का मतलब होता है वो पर्टिकुलर काम करने की knowledge. जैसे हमारी फैक्ट्री में एक पर्सन मोल्डिंग की मशीन चलाता है तो वो मोल्डिंग की मशीन को चलाने को डोमेन knowledge कहेंगे, और वो सोचे मोल्डिंग मशीन चलाता हूं तो मैं फैक्ट्री खोल लूंगा अपनी। फैक्ट्री को चलाने को क्या कहेंगे? फंक्शनल knowledge. जैसे उसका रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, स्टाफ सैलरी, फिर sales, promotion, marketing, production, raw material, recruitment, सब कुछ मिला के जो होगी उसको फंक्शनल knowledge कहेंगे। तो जितने टॉप मोस्ट business ओनर है ना, वो कभी भी डोमेन knowledge पर फोकस नहीं करते। वो हर डोमेन का एक्सपर्ट अपनी टीम में हायर करते हैं और फंक्शनल knowledge के आधार पर उस पूरे business को सेट करते हैं। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है एक स्मॉल स्केल और एक लार्ज स्केल business ओनर में। और बड़ी बड़ी कंपनीज के CEOs होते हैं ना, वो अपनी टीम में जो लीडरशिप टीम है उसमें फंक्शनल knowledge के लोगों को इकट्ठा करते हैं, और वो फंक्शनल knowledge के लोग डोमेन knowledge के लोगों को इकट्ठा करते हैं, और वो सारे लोग मिलकर आपस में एक टीम बिल्ड करते हैं और business को सक्सेसफुली रन करते हैं। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है, अगर आप As a CEO of billion dollar company काम करना चाहते हैं तो आपको इन पॉइंट्स पर आसानी से कंसीडर करना होगा, अपनी एबिलिटी को बढ़ाना होगा और ये पांच पॉइंट आपको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करने हैं। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे नेक्स्ट पांच अलग अगले पॉइंट्स की और उसके बाद करेंगे हम टेक्निकल एनालिसिस पर और बहुत सारी ऐसी बातों पर जो हमारे business को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने वाली है। फाइन, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thanks to everyone.